तो भाई लोग, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप जो है अपने phonepe ऐप से अपने लाइट का बिल जो है पेमेंट कैसे कर सकते हो। अगर आपका बिजली का बिल बाकी है और आप उसको घर बैठे ऑनलाइन अपने phonepe ऐप से पेमेंट करके जमा करना चाहते हो तो आप जो है बिल्कुल इस सही वीडियो को देख रहे हो, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइव जो है अपने phonepe ऐप से अपने इलेक्ट्रिसिटी का बिल जो है पेमेंट करके दिखाऊंगा। तो अगर आपको पेमेंट करना है तो उसके लिए आप एक काम करो, अपने phonepe ऐप को ओपन कर लो। phonepe आपको ओपन करने के बाद आप एक काम करना, यहाँ पर थोड़ा सा नीचे चले आना, आपको यहाँ पे थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन मिल जाएगा इलेक्ट्रिसिटी का, यहाँ पर क्लिक करना। फिर आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको अपना बिलर जो है सेलेक्ट करना होगा कि आपका कौन सा बिलर है। यहाँ से आप जो है सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पर आपको कई सारे बिलर्स जो है मिल जाएंगे, यहाँ से सेलेक्ट करना। उसके बाद आपके सामने अगला स्टेप ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको अपना कंज्यूमर नंबर डालना होगा। दोस्तों यहाँ पर काफी लोग कहेंगे कि भैया कंज्यूमर नंबर क्या होता है, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कंज्यूमर नंबर आपका अकाउंट नंबर होता है जो कि आपके बिल के रिसिप्ट पे आपको मिल जाएगा। तो अपना अकाउंट नंबर यहां पर कंज्यूमर नंबर वाले ऑप्शन में डाल देना, उसके बाद यहां से कंफर्म कर देना। फिर आपके सामने आपका बिल जो है आ जाएगा, जितने रुपए आपका बिल बाकी होगा आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा। आप लोग देख सकते हो मेरा यहाँ पर अट्ठारह सौ निन्यानवे रुपए बिल का पेमेंट बाकी है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। तो इसका पेमेंट करने के लिए आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोसीड टू पे का, यहां पर क्लिक करना। फिर आपके सामने पेमेंट करने का पेज ओपन हो जाएगा। आपको जहां से पेमेंट करना हो वहां से सेलेक्ट करके पेमेंट कर देना। पेमेंट आप जो है क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से भी कर सकते हो। अगर करना है तो नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा add debit and credit card, यहां पर क्लिक करके अपने डेबिट कार्ड की डिटेल्स को डाल के पेमेंट कर सकते हो। तो मैं जो है अपने बैंक अकाउंट से डायरेक्ट करना चाहता हूं, तो उसके लिए बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करके यहां पर प्रोसीड टू पे पे क्लिक करके अपना पेमेंट कर देता हूं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैंने अपने बिजली का बिल यहां पर पेमेंट कर दिया है पूरी तरह से, मेरा बिल यहां पर जमा हो चुका है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो हमारे सामने यहां पर रसीद भी आ चुकी है। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर आप इसको डायरेक्ट किसी को शेयर करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा शेयर रिसिप्ट का, यहां पर क्लिक करके आप इसको व्हाट्सएप से जहां से शेयर करना हो रसीद को वहां से शेयर कर सकते हो। तो दोस्तों ऐसे करके आपको बहुत ही आसानी से अपने phonepe ऐप से अपने इलेक्ट्रिसिटी का बिल जो है पेमेंट करना होगा ऑनलाइन घर बैठे। ऐसे करके आप पेमेंट कर सकते हो। मैंने आपको लाइव जो है पेमेंट करके दिखा दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, ऐसे और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना।